दस मिनट इस वीडियो को देखें और आप अपने जीवन में बदलाओ पाएंगे सही सोच और सही काम के लिए सही समय का इंतजार ना करें तोकि जिस समय आपने सही काम करने के लिए सोचा है वही समय सबसे बेतरीन है शमशान में जाते देखा मिट गई सारी छुआ चूत साथ आज चल रहें ब्रामण वैश राशपूत चिकनी चुपड़ी बातों से फितरत का पता नहीं चलता अंदर क्या है बाहर क्या है इसका पता नहीं चलता जो मीचेपन का लेप चड़ा कर प्यारी प्यारी बाते करते हैं वो कड़ुता का रंग कब दिखाएंगे इसका पता नहीं चलता परवाह ना करो चाहे सारा जामाना ही खिलाफ हो उसी रास्ते पर अकेले चल बड़ो जो रास्ता सही और साफ हो तुम्हें जो सही लगे वही करना ये जिंदिगी आप की है किसी के बाप की नहीं पहार चड़ने वाला विक्त जुक कर चलता है और उतरने वाला अकड कर चलता है कोई अगर जुकर चल रहा है तो मतलब वो उचाई पर जा रहा है और कोई अगर अकड कर चल रहा है तो मतलब वो नीचे जा रहा है मौन से जो कहा जा सकता है वो शब्दों से नहीं और दिल से जो दिया जा सकता है वो कभी हाथों से नहीं अभिमान की ताकत फरिस्ते को भी शैतान बना देती है और नमरता साधारन इंसान को भी फरिस्ता बना देती है इमानदारी बड़ा ही महंगा शोक है हर कोई इसे नहीं पाल सकता इतना आसान नहीं है अपने धंग से जिन्दगी जीना अपनों को भी खटगने लगते हैं जब हम अपने लिए जीने लगते हैं जो वक्त नहीं दे सकते वो साथ क्या देंगे सिर्फ हाथ को पकड़ना जरूरी नहीं होता उस हाथ को हमेशा थामे रखना भी जरूरी होता है जो आपके बुराई करते हैं उन्हें आपको बुरा भला कहने दो क्योंकि वो आपकी बुराई कर सकते हैं कभी आपकी बराबरी नहीं जो अपने कदमों की कावलियत पर विश्वा सरते हैं वो ही एकसर मंजिल तक पहुंसते हैं जिन्दगी में उस मुकाम तक चाना है जहां सिर्फ मेरा नाम ही ना हो मेरा एक ब्रांड भी हो मेहनत पापा से सीखे और संसकार मा से बाकी दुनिया दारी तो सब दुनिया ही सिखा देती है वा गल्ती सबसे बड़ी गल्ती होती है जिसमें गलत होने का एहसास ही न हो यह दुनिया किसी की इज़्जत नहीं करती यहां सिर्फ इंसान अच्छा होना जरूरी नहीं बलकि उसके बस पैसा होना भी जरूरी है इस दुनिया में मेरी मौत पे किसी को भी अफसोस नहीं होगा सर्फ माबाप ही कहते हैं कि मेरा बच्चा चला गया इसलिए उनके लिए किसी को न छोड़ें बलकि किसी को भी उनके लिए छोड़ दें मों खत्म होते ही खोने का डर भी निकल जाता है चाहे दौलत हो, वस्तू हो, रिस्ता हो फिरिया जिन्दगी कुछ बनना ही है जिन्दगी में तो समंदर बनो लोगों की पसीने छूट जाएं तुम्हारी ओकाद नापते नापते मुहबबत मा से सिखो और शब्र पिता से प्रेम राधा से सिखो और इंतसार मीरा से किसी का भला न हो सके तो बुरा भी मत करो क्योंकि दुनिया कमजोर है लेकिन दुनिया बनाने वाला कमजोर नहीं एक नया सबक सिखा है जिन्दगी से जितनी कडर करोगे उतना ही परिशान रहोगे किसी को पानी लाने के लिए भेजो तो खुद पहले पानी पीता है इस जिन्दगी है जनाब किहां हर कोई पहले अपने लिए जीता है अकसर छूठे इंसान की बाते मीठी होती है और सच्चे इंसान की बातें कड़वी होती है सच्चाई हमेशा खामोस रहने वाले इंसान की अंदर ही मिलती है जूट बोलने वारे तो हमेशा शोर मचाते रहते हैं बहुत कोशिश की मैंने रिस्ते सम्हालने की पर अफसोस आखिर बिखरी गया क्योंकि एक हाँ से तो ताली भी नहीं बसती